हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज पुरस्कार और सम्मानों की श्रृंखला में आज हम बात करने वाले हैं devi ahilya सम्मान के बारे में, राष्ट्रीय देवी अहिल्या सम्मान। तो उससे पूर्व हम devi ahilya के बारे में जानेंगे, पर उससे भी पूर्व हम padam samman के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि madhyapradesh के किन दो लोगों को पद्मश्री पुरस्कार मिला है इस बार। जो पद्मश्री पुरस्कार है madhyapradesh के दो लोगों को प्रदान किया गया है, और वे दो कौन हैं? एक है कपिल तिवारी, डॉक्टर कपिल तिवारी, और दूसरी है भूरी बाई। अब देखिए, कपिल तिवारी को मिला है शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में योगदान हेतु, लेकिन जो भूरी बाई है उन्हें मिला है भील चित्रकला के क्षेत्र में। और ये कहाँ की हैं? झाबुआ की हैं। और यह भील चित्रकला को झाबुआ से लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले गई। और हम इनकी बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी इन्हें 2020 का पद्मश्री सम्मान मिला है और madhyapradesh के दो ही लोगों को मिला है, उसमें से भूरी बाई एक है। अब भूरी बाई को क्या हुआ था, सन उन्नीस सौ अंठानवे और निन्यानवे के लिए क्या दिया गया था? devi ahilya पुरस्कार दिया गया था। इसलिए इसकी चर्चा मैंने आज की। और यह इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि इन्हें पद्मश्री मिला है और यह लोक कला से संबंधित है, क्योंकि यह भील चित्रकला जो भीलों द्वारा निर्मित की जाती है। यह हो गया। अब हम जानेंगे devi ahilya के बारे में। तो devi ahilya का पूरा नाम क्या था? अहिल्याबाई होलकर। तो होलकर क्या थे? maratha. अब देखो, madhyapradesh में maratha साम्राज्य था ना, एक तो ग्वालियर में सिंधिया था, maratha कहाँ थे? मालवा में। मालवा रीजन में कौन थे? होलकर, होलकर है ना। और तो ये होलकर में जैसे कि पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ, उसमें अब्दाली से maratha हार गए। उसके बाद क्या हुआ, मल्हार राव ने सोचा कि मैं पुनः अपनी क्या बोलते राज्य स्थापित करता हूँ, कहाँ? राज मालवा में आकर। तो मालवा में आए और वहाँ अपना पुनः राज्य की स्थापना की। तो कौन है? मल्हार राव होलकर। अब उनके पुत्र थे खांडेराव, और यही खांडेराव की पत्नी कौन थी? devi ahilya, devi ahilyabaee holkar। और इनके पुत्र थे कौन? मालेराव। अब देखिए, सबसे पहले शासन किसने किया? मल्हार राव ने। मल्हार राव के पुत्र की जल्दी मृत्यु हो गई थी और इनके पश्चात शासन किसके पास आया? मालेराव के पास। और मालेराव की भी शासन करने के बाद लगभग एक वर्ष बाद ही मृत्यु हो गई। फिर उनके बाद शासन कौन ने किया? devi ahilya ने, और लगभग तीस वर्षों तक करा। devi ahilya न्यायविद थी, समाज सेवी थी, कला प्रेमी विदुषी स्त्री थी। अब देखिए, अब जो मल्हार राव के एक सेनापति थे तुकोजी, जो कि बाद में भी इन सभी के टाइम क्या रहे? सेनापति रहे, और इन्होंने ही devi ahilya का बहुत अच्छे से साथ दिया। तुकोजी devi ahilya के भी क्या थे? सेनापति थे। इस तरह उन्होंने तीस साल, तीस वर्षों तक शासन किया और यह कुशल शासिका थी, इस प्रकार यह हमें ज्ञात होता है। तो ये था devi ahilya के बारे में। इसलिए और इन इनकी राजधानी क्या थी? indore भी थी, महेश्वर भी थी, लेकिन indore को अहिल्या नगरी कहा जाता है। आपने पढ़ा होगा, यहाँ पे अपन नाम पढ़ते हैं ना, नए नाम पुराने नाम, तो indore को अहिल्या नगरी भी कहा जाता है। तो इस तरह हमारा, और इन्हें लोगों द्वारा देवी मानने लगा गया था, इसलिए इन्हें देवी कहा जाने लगा था। तो इनके नाम के आगे लगा देते हैं devi ahilyabaee। इसलिए इस सम्मान का नाम क्या है? RASTRIYA DEVI AHILYA SAMMAN। अब ये हो गया हमारा अहिल्या बाई के बारे में हमने पूरा जान लिया। अब जानते हैं सम्मान के बारे में। तो इस सम्मान की स्थापना किसने करी? madhyapradesh शासन के संस्कृति विभाग ने। कब करी? सन उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में। और किन के लिए? ये सबसे महत्वपूर्ण है, या किसके लिए? महिला कलाकारों के लिए। किसे दिया जाता? महिला कलाकारों को, या पुरुषों को नहीं दिया जाता। पुरुषों को क्या दिया जाता है? तुलसी सम्मान। अभी उसकी चर्चा करेंगे हम। अब देखिए, महिला कलाकारों को दिया जाता है, इसकी राशि दो लाख होती है, जो पूर्व में एक लाख थी, और नगद राशि प्रशस्ति पट्टिका दी जाती है। अब देखिए, यह किस क्षेत्र में दिया जाता है? यह क्षेत्र में दिया जाता है तीन क्षेत्र में। देखो, एक तो लोक कला हो, दूसरा आदिवासी कला, और तीसरा पारंपरिक कला।
इन क्षेत्रों में दिया जाता है। और तुलसी सम्मान भी इन्हीं क्षेत्र में दिया जाता है। तुलसी सम्मान की वो कब की गई थी स्थापना? उन्नीस सौ तिरासी में। अब जब devi ahilya सम्मान की स्थापना कब हुई? छियानवे संतानवे में। तो इससे पूर्व महिलाओं को भी तुलसी सम्मान दिया जाता था, लेकिन जब से devi ahilya सम्मान की स्थापना हुई तब से वो तुलसी सम्मान सिर्फ पुरुषों को दिया जाता है और devi ahilya सम्मान महिलाओं को दिया जाता है। और तुलसी सम्मान भी इसी क्षेत्र में दिया जाता है, लोक कला, आदिवासी कला और पारंपरिक कलाओं में। समझ गए? अब देखिए, अब हमने पढ़ लिए क्षेत्र। अब प्रथम व्यक्ति किसे मिला? तो प्रथम मिला तीजन बाई को, महिलाओं को ही देंगे तीजन बाई, जो कि कहाँ की हैं? ये पद्म विभूषण है, इनको 2003 में पद्म विभूषण मिला था। तीजन बाई कहाँ की? छत्तीसगढ़ की। और ये इनका गायन शैली कौन सी है? पांडवानी। अब पांडवानी क्या होता है? पांडवानी होता है एक प्रकार का गायन और इसे नाट्य के रूप में भी प्रस्तुत किया जाता है। एक लोक गायन की कला है क्या? पांडवानी, जो कि तीजन बाई करती थी। अब देखिए, इसके बाद 2010-11 और 11-12 में इसे शून्य घोषित कर दिया गया, मतलब किसी को भी नहीं दिया गया। और वर्तमान में बात कर लें तो वर्तमान में दिया गया है ये पहला एक जो कि madhyapradesh की है, कृष्णा वर्मा। इनका संबंध कहाँ से है? madhyapradesh के उज्जैन जिले से, महाकाल की नगरी उज्जैन। अब देखिए, जो कृष्णा वर्मा है ये भीति चित्रकला, अपना जो madhyapradesh का राजकीय नाट्य है माच, इन सब के संरक्षण हेतु इनने बहुत योगदान दिया, इसलिए इन्हें क्या दिया गया? राष्ट्रीय devi ahilya सम्मान। और दूसरा कौन है? शांति देवी झा, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। इन्हें कब के लिए दिया गया? 2017-18 के लिए। और इन्हें देवी झा को, शांति देवी झा, ये कहाँ की है? बिहार की। इन्हें कब के लिए दिया गया? 2018-19 के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया। अब जो हमारी शांति देवी झा है, इनका संबंध कहाँ से है? मधुबनी पेंटिंग, मधुबनी चित्रकला, या जिसे मिथिला चित्रकला भी कहा जाता है, और यह बिहार का एक लोक चित्रकला का फॉर्म है।
है ना। ये जीके में भी क्वेश्चन आता, मधुबनी पेंटिंग कहाँ की है? तो बिहार की। यह पेंटिंग ऐसा माना जाता है जब राम और सीता का विवाह हो रहा था उस समय बनाई गई थी, और यह लोकल, लोकल महिलाओं द्वारा बनाई जाती हैं और आज भी बहुत सारे लोग वहाँ पे निपुण हैं। ये मिथिला क्षेत्र से इसका उत्थान होता है। तो इस तरह हमारा पूरा devi ahilya सम्मान समाप्त होता है। एक बार हम पुनः देख लेते हैं यह किसके द्वारा दिया जाता है। संस्कृति विभाग, madhyapradesh शासन। किसको दिया जाता है? महिला कलाकारों को। स्थापना उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में, राशि दो लाख जो पूर्व में एक लाख थी, भेंट नगद राशि और प्रशस्ति पट्टिका। क्षेत्र ध्यान रखें, लोक आदिवासी परम, लोक कला, आदिवासी कला, पारंपरिक कलाओं में। और प्रथम किसको दिया गया था? तीजन बाई को उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में, जो कि कहाँ की है? छत्तीसगढ़ की। और इनकी गायन शैली कौन सी? पांडवानी। उसके बाद इन्हें शून्य घोषित कब किया गया? दो हज़ार दस ग्यारह में। हाँ, एक और चीज़ है इसकी जो आपको बताना भूल गया था मैं, शर्तें। इसमें भी तीन शर्तें होती हैं। यह जो अनिवार्य होता है कि यह उनके जीवन काल में जितना भी कार्य किया है संपूर्ण कार्य पर दिया जाता है। दूसरा, उनका कार्य सृजनात्मक होना चाहिए, मतलब क्रिएटिव होना चाहिए, कोई कृति विशेष पे नहीं दिया जाता, संपूर्ण कार्य पे सृजनात्मक क्रिए-, मतलब क्रिएटिव होना चाहिए। कोई आपने शोध कार्य या पीएचडी करी हो तो इस पे नहीं दिया जाएगा। और तीसरा, अभी आप इस क्षेत्र में सक्रिय होना चाहिए, मतलब अभी भी वह कार्य कर रहे हैं। ये तीन शर्तें होती है। इसे शून्य घोषित कब किया गया? दो हज़ार दस ग्यारह और ग्यारह बारह में। प्रथम पाने वाली कौन थी? कृष्णा वर्मा, जो कि उज्जैन की है। भित्ति चित्रकला, राजकीय नाट्य, माच, इन सब का संवर्धन और में बहुत योगदान के लिए किसे दिया गया? कृष्णा वर्मा को। उसके बाद शांति देवी झा, इन्हें किस लिए दिया गया? चित्रकला के रूप में। और इनकी फेमस पेंटिंग कौन सी बनाती है? मधुबनी चित्रकला, मधुबनी, जो कि बिहार की है, जिसे मिथिला पेंटिंग्स भी कहते हैं। इस तरह हमारा devi ahilya सम्मान समाप्त होता है। धन्यवाद। अगले लेक्चर में मिलते हैं नए सम्मान के साथ।